हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज की यह वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम Renaissance के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। Renaissance जो कि यूरोप के इटली से शुरू होकर के पूरे यूरोप में फैल गया, तो इसके बारे में हम पूरे अच्छी तरह से डिस्कस करने वाले हैं। Renaissance आखिर है क्या, यह इटली पहुंचा कैसे और इटली के बाद यह कैसे पूरे यूरोप में फैला, तो इन सभी चीज़ों के बारे में हम एक एक करके और अच्छे से डिस्कस करेंगे। इस Renaissance के आने से इंग्लैंड पर क्या प्रभाव पड़ा और इंग्लैंड में फिर Renaissance कैसे आया, इसके बारे में भी हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों, Renaissance के आने के बाद किस प्रकार से पूरे यूरोप में नई नई चीज़ों की खोज की गई, समुद्री मार्ग की खोज की गई, तो इसके बारे में भी हम अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं। तो बने रहिएगा वीडियो के अंत तक, यह वीडियो काफ़ी नॉलेजेबल होने वाली है। तो दोस्तों, पहली बात तो ये है कि जिस प्रकार से इंडिया की हिस्ट्री तीन पार्ट्स में डिवाइड है, उसी प्रकार वर्ल्ड हिस्ट्री भी तीन प्रकार से डिवाइड है दोस्तों। पहला जो है वो है एंशिएंट हिस्ट्री, सेकेंड है मिडिवल हिस्ट्री और थर्ड है मॉडर्न हिस्ट्री। तो प्राचीन काल, मध्यकाल और आधुनिक काल, ये इतिहास के तीन प्रकार हैं। तो Renaissance का मतलब होता है दोस्तों, अगर हम बात करें Renaissance का अर्थ के बारे में, Renaissance के मीनिंग के बारे में, पुनर्निर्माण, पुनर्निर्माण या पुनर्जन्म। और पुनर्निर्माण मीन्स क्या समझते हैं आप? पुनर्निर्माण मीन्स ये होता है कि जो चीज़ पहले सही थी, जो चीज़ पहले सही थी वह बीच में बिगड़ गई, तो उसी को निर्माण के लिए, उसी को निर्माण के लिए इस वर्ड का यूज किया जाता है पुनर्निर्माण। तो वास्तव में यूरोप में होता क्या था सो आप समझिए। प्राचीन समय में जो यूरोप की कंडीशंस थी वो काफ़ी अच्छी थी। अगर प्राचीन काल की बात करें तो यूरोप की स्थिति अच्छी थी, लेकिन मिडिवल एज, जिसको हम मध्यकालीन काल कहते हैं, तो इस काल को डार्क एज भी कहा जाता है यूरोप के लिए। डार्क एज इसलिए कहा जाता है दोस्तों क्योंकि इस समय यूरोप, पूरा यूरोप हर तरह से जूझ रहा था नई नई बीमारियों से। कई प्रकार के बीमारियां आ रही थी, जैसे प्लेग और भी कई कई प्रकार के पेंडेमिक आ रही थी यूरोप में। उस समय लोग मिडिवल एज में लोग काफ़ी अंधविश्वासी हो गए थे। उन्होंने लोगों की क्षमता को आंकना कम कर दिया था। वे खुद पर बिलीव नहीं कर पा रहे थे। उन्हें ये समझ में ही नहीं आ रहा था कि एक मानव क्या कर सकता है। वे अंधवास अंधविश्वासी हो गए थे। उस समय जो चर्च थी, खासकर जो कैथोलिक चर्च की अगर हम बात करें, तो वो सभी लोगों को अंधविश्वासी बनाए रखा था। कैथोलिक चर्च का भ्रष्टाचार काफ़ी बढ़ गया था। पोप की बात करें तो पोप साम्राज्य का अधिकार हो गया था। तो इस प्रकार से वो इस पूरे मिडिवल एज को तो इस प्रकार से पूरे यूरोप के इस मिडिवल एज को हम डार्क एज भी कहते हैं। तो अगर हम बात करें मॉडर्न एज की, तो मॉडर्न एज तक आते आते ये सभी स्थितियाँ सही हो गई थी और इसका प्रमुख कारण था Renaissance, पुनर्निर्माण। तो चलिए इसके बारे में विस्तार से हम बात करते हैं। दोस्तों, Renaissance के आने से ना केवल लोगों की जीवन शैली में सुधार होने लगा, बल्कि इससे लिटरेचर पर भी काफ़ी प्रभाव पड़ा। दोस्तों, अगर हम बात करें कॉन्स्टांटिनोपल के बारे में, कॉन्स्टांटिनोपल जो कि ग्रीक की ओल्ड कैपिटल थी, जिसका हिंदी नाम कुस्तुनतुनिया था, कुस्तुनतुनिया, सॉरी दोस्तों जो भी हो, तो कॉन्स्टांटिनोपल की जो अगर हम बात करें तो इस शहर को छोड़ करके, कॉन्स्टांटिनोपल को छोड़ करके पूरे यूरोप में, पूरे यूरोप में कहीं भी जितने भी राइटर्स थे वे सभी अंधविश्वासी टाइप के थे। लेकिन कॉन्स्टांटिनोपल ही एक ऐसा शहर था, एक ऐसी राजधानी थी ग्रीक की, जहाँ पे जितने भी राइटर्स थे जैसे प्लूटो और एरिस्टोटल, ये सब कॉन्स्टांटिनोपल से ही बिलोंग करते थे। तो ये सब मानव के बारे में लिखते थे, मानव की खूबियों के बारे में लिखते थे। तो इन्हें हम क्लासिकल राइटर्स के नाम से भी जानते हैं। कॉन्स्टांटिनोपल में रहने वाले जितने भी राइटर्स थे उन्हें हम क्लासिकल राइटर्स के नाम से भी जानते हैं। तो ये सभी को, तो ये सभी जो क्लासिकल राइटर्स थे जो कॉन्स्टांटिनोपल से बिलोंग करते थे, तो ये सभी लोगों की खूबियों के बारे में लिखते थे। ये वास्तविकता पर जीने वाले लोग थे, ये अंधविश्वास पर बिलीव नहीं करते थे, ये भगवान पर ज़्यादा बिलीव नहीं करते थे, क्योंकि इन्हें विश्वास था कि मानव ही है जो भगवान से बढ़ के है, मानव है तो कुछ भी कर सकता है। लेकिन पूरे यूरोप में कॉन्स्टांटिनोपल को छोड़ करके सभी लोग अंधविश्वासी थे। वे चर्च को ज़्यादा महत्व देते थे, वे पोप को ज़्यादा महत्व देते थे, वे चर्च के पादरी लोग को ज़्यादा महत्व देते थे। और यही कारण है कि उस समय चर्च का भ्रष्टाचार पूरे यूरोप में काफ़ी बढ़ गया था। तो चूँकि दोस्तों कॉन्स्टांटिनोपल की अगर हम बात करें तो यह पूरे यूरोप का शिक्षा का केंद्र हम कह सकते हैं, शिक्षा, शिक्षा का केंद्र था। लेकिन इसी बीच में मुस्लिम इन्वेडर्स लोग थे, जो मुस्लिम आक्रमणकारी लोग थे, इन्होंने कॉन्स्टांटिनोपल पर हमला कर दिया। कॉन्स्टांटिनोपल पर हमला कर दिया तो मजबूरन यहाँ के सारे क्लासिक राइटर्स को यहाँ से विस्थापित होना पड़ा। अब जितने भी क्लासिकल राइटर्स थे वे इनमें से अधिकतर राइटर्स अपनी लिखी हुई किताब को, अपनी रचनाओं को, अपनी डिक्शंस को लेकर के इटली के राजधानी रोम चले गए। इटली के राजधानी रोम चले गए दोस्तों इन मुस्लिम इन्वेडर्स के डर से। इन सबसे हट करके अपनी जितनी भी लेखन शैली थी इन सभी को लेकर के वे सब रोम में आ गए। क्लासिकल राइटर्स लोग रोम में आ गए।
अब चूँकि ये रोम में आ गए तो यहाँ के लोग इनकी रचना शैली को देख करके, इनकी डिक्शंस को देख करके काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस्ड हुए दोस्तों, बहुत अधिक प्रभावित हुए। इनकी जो रचना शैली इतनी शानदार थी, ये लोगों के बारे में ऐसी ऐसी बातें लिखते थे क्योंकि इन्हें विश्वास था कि आदमी कुछ भी कर सकता है, एक मनुष्य कुछ भी कर सकता है या भगवान से बढ़ कर के। तो इन सभी रचनाओं को देखते हुए यहाँ के जितने भी राइटर्स लोग थे, अगर हम रोम के इटली के बारे में बात करें, जैसे पेट्रार्क हो गए, दांते हो गए, तो ये सब जो प्लूटो और अरिस्टोटल्स की रचना पढ़ें तो ये काफ़ी अधिक प्रभावित हुए। तब इन्हें भी विश्वास हुआ कि हाँ, वास्तव में मनुष्य भगवान से बढ़ करके, चूँकि मनुष्य है तो वह कुछ भी कर सकता है। तो धीरे धीरे यहाँ के राइटर्स में भी अरिस्टोटल और प्लूटो की रचना शैली देखने को मिली। लोग और भी ज़्यादा इनसे प्रभावित होने लगे, इटली के लोग। तो कॉन्स्टांटिनोपल का यह जो कार्य बड़ा अच्छा था कि उन्होंने इटली में भी जा कर के इटली के लोगों को अपनी रचनाओं से प्रभावित किया। और यही कारण है कि पेट्रार्क और जो दांते, जिन्होंने सोनेट के क्षेत्र में अपना बड़ा नाम किया है, ये सब अरिस्टोटल और प्लूटो की की ही रचना शैली देख करके प्रभावित हुए थे। तो धीरे धीरे इस प्रकार से जो इटली के लोग कॉन्स्टांटिनोपल में रहने वाले लोगों के आने से पहले, मतलब जितने भी इटालियन लोग थे, जब क्लासिकल राइटर्स लोग रोम नहीं आए थे तो उससे पहले ये भी अंधविश्वासी थे। यहाँ भी पोप का अत्याचार काफ़ी बढ़ा हुआ था, यहाँ भी भ्रष्टाचारी लोग थे, लेकिन इन सब के आने के बाद धीरे धीरे यहाँ भी फिर से स्थितियाँ अच्छी होने लगी, सारी परिस्थितियाँ अच्छी होने लगी, लोग भी काफ़ी समझदार होने लगे और वे सही और गलत का अर्थ समझने लगे, भगवान से ज़्यादा मनुष्य को ज़्यादा महत्व देने लगे। तो इस प्रकार से एक पुनर्जन्म हुआ इटली का फिर से, पुनर्जागरण हुआ इटली का फिर से, और इटली में इस प्रकार से Renaissance आया। मतलब दोस्तों मुस्लिम इन्वेडर्स लोग जिन्होंने कॉन्स्टांटिनोपल पर हमला किया, तो यहाँ के जितने भी क्लासिकल राइटर्स लोग थे ये सब आकर के बस गए रोम में, अधिकतर राइटर बस गए रोम में। और यहाँ के रहने वाले लोग, इटली के रहने वाले लोग, इन सभी क्लासिकल राइटर्स की रचना शैली देख करके काफ़ी इन्फ्लुएंस्ड हुए। और यही कारण है कि ये लोग भी अब उन्हीं की तरह क्लासिकल राइटर्स की तरह ही समझदार होने लगे। और यही कारण है कि इन्होंने इटली में Renaissance लाने का काम किया।
अब चूँकि दोस्तों यूरोप में, पूरे यूरोप में Renaissance फर्स्ट बार, पहली बार इटली में आया और इसी से धीरे धीरे इनके रिस्पेक्टिव कंट्री जैसे स्पेन, फ्रांस और इंग्लैंड में भी Renaissance आते चला गया और एक समय पूरे यूरोप में Renaissance आ गया, यानी कि भ्रष्टाचार, अंधविश्वास ये सब खत्म हो गया हो गया और फिर से मॉडर्न समय में एलि, रानी एलिजाबेथ के समय में हर चीज़ें सही हो गई थी। अब दोस्तों ये तो बात हो गई कि इटली में Renaissance आया, लेकिन इटली के बाद अगर हम बात करें इंग्लैंड के बारे में, क्योंकि दोस्तों हम लोग पढ़ रहे हैं इंग्लिश लिटरेचर, तो हमें इटली से ज़्यादा ज़रूरी है जानना इंग्लैंड के बारे में। तो इंग्लैंड में फिर Renaissance कैसे आया? तो इसका बड़ा कारण ये था कि अधिकतर इंग्लैंड के राइटर्स लोग थे, जो भी ड्रामाटिस्ट लोग थे, पोएट लोग थे, तो ये सब इटली, इन्होंने इटली विजिट किया। थॉमस याट, अर्ल ऑफ सुरी, जिन्होंने सोनेट के क्षेत्र में, सोनेट के क्षेत्र में भी इन्होंने काफ़ी योगदान दिया है इंग्लैंड में लाने में। तो ये सब इटालियन राइटर्स ही देख करके प्रभावित हुए, ये सब पेट्रार्क को ही देख करके प्रभावित हुए, जो कि इटली से बिलोंग करते थे। तो इन्हीं राइटर्स के माध्यम से इंग्लैंड में भी Renaissance आया था दोस्तों। क्योंकि राइटर्स लोग का बहुत बड़ा नाम था उस समय, लोगों को जागृत करने में राइटर्स का काफ़ी महत्वपूर्ण रोल होता है। और उस समय प्रिंटिंग प्रेस जो कि केक्सटोन के द्वारा डिस्कवर किया गया था, केक्सटोन के द्वारा इन्वेंट किया गया था प्रिंटिंग प्रेस, तो इसने भी Renaissance को बढ़ाने में काफ़ी योगदान दिया, Renaissance का प्रचार प्रसार करने में काफ़ी योगदान दिया था दोस्तों। और भी बहुत सारे ऐसे बड़े नाम हैं जैसे थॉमस मूर, विलियम टैंडोल और कोलेट। ये सभी बड़े नाम इतने बड़े नाम हैं दोस्तों कि इन्होंने ही इन्होंने ही ह्यूमनिज्म, जो मानवता का प्रचार प्रसार करने में, Renaissance को लाने में, Renaissance को फैलाने में काफ़ी अहम योगदान दिया है। तो इन सभी नामों को भी आप सब ज़रूर याद रखिएगा। अब दोस्तों इंग्लैंड में तो Renaissance आ गया, कॉन्स्टांटिनोपल पर मुस्लिम इन्वेडर्स का भी हमला हो गया। तो अगर हम बात करें कॉन्स्टांटिनोपल पर हमले के बारे में, तो जब इस पर हमला हुआ, जब इस पर हमला हुआ तो इंग्लैंड का जो व्यापार जो पहले अरब देशों के साथ होता था वो भी होना बंद हो गया, क्योंकि क्योंकि स्थल से जाने वाले, ज़मीन से जाने वाले जितने भी रास्ते थे वे सब मुस्लिम आक्रमणकारी के कब्ज़े में आ गए थे। तो दोस्तों Renaissance के आने के बाद कई ऐसे सारे कई ऐसे बड़े कार्य हुए जिन्होंने पूरी दुनिया को ही चेंज करके रख दिया दोस्तों।
अब जब स्थल मार्ग बंद हुआ तो लोगों ने समुद्री मार्ग को खोजना स्टार्ट कर दिया। और यही कारण है, और यही कारण है कि कोलंबस ने समुद्र से जाने वाले रास्ते का, समुद्र से समुद्री रास्ते जो कि अमेरिका तक जाता है, तो समुद्री मार्ग को खोज किया। और इसी कारण से, इसी कारण से वास्को डिगामा ने भी भारत आने वाले समुद्री मार्ग को खोज किया। चूँकि स्थल मार्ग बंद हो चुके थे, स्थल मार्ग बंद हो चुके थे और लोग अरब देशों के साथ जो पहले व्यापार करते थे यूरोपियन लोग, वो भी बंद हो चुका था। तो इसके लिए समुद्री मार्ग को तलाशना बेहद ज़रूरी था। क्योंकि पहले दोस्तों यूरोपियंस को, जितने भी यूरोप के लोग थे, उन्हें भारत के बारे में पता नहीं था कि भारत भी कोई एक ऐसा देश है जो कि एशिया में पड़ता है या मतलब कुछ भी हो, तो उन्हें भारत के बारे में पता नहीं था। और इसी कारण से कोलंबस ने समुद्री मार्ग से अमेरिका का पता लगाया और वास्को डी गामा ने समुद्री मार्ग से भारत का पता लगाया। और फिर धीरे धीरे भारत के बीच व्यापार, भारत के बीच और इंग्लैंड के बीच व्यापार बढ़ता चला गया। Renaissance के आने के बाद ये से बहुत सारे बड़े काम हुए। लोग साइंस और टेक्नोलॉजी में ज़्यादा बिलीव करने लगे, कई प्रकार की इन्वेंशन होने लगी, कई प्रकार की बड़ी खोजें होने लगी। मेडिकल के क्षेत्र में भी लोगों ने काफ़ी उन्नति करना शुरू कर दिया। तो दोस्तों ये सब सारे प्रभाव Renaissance का ही था। तो दोस्तों ये जितने भी सारे काम हुए, ये कोई पचास सालों या सौ सालों तक नहीं चला था। यह पूरी तरह से फोर्टीन टू सेवन, यह पूरी तरह से फोर्टीन टू सेवनटीन सेंचुरी तक चला था। करीब तीन सालों के, करीब तीन सौ सालों के अंतराल तक, करीब तीन सौ सालों के लंबे संघर्ष तक यह Renaissance चला था। तो जब इंग्लैंड में फिर एलिजाबेथ पीरियड आया तो उस समय जितने भी बड़े नाम थे, जैसे Shakespeare, William Shakespeare, Sidney, Edmund Spenser, तो ये सभी राइटर्स ने भी पोइट्री सेक्शंस को, ड्रामा सेक्शंस को, लिटरेचर सेक्शंस को आगे बढ़ाने का काम किया। और इन्हीं के माध्यम से लोग हमेशा जागृत होते चले गए। लोग हर तरह से अवेक रहने लगे। भ्रष्टाचारियों का अंत हो चुका था। जो पोप का हर जगह राज्य था, साम्राज्य था, वो भी अब ख़त्म हो चुका था। मतलब पूरी तरह से Renaissance ने लोगों के जीवन को बदल दिया था। तो दोस्तों एंशियंट हिस्ट्री ऑफ वर्ल्ड यानी प्राचीन काल और आधुनिक काल के बीच का जो पीरियड था, जिसे हम डार्क एज कहते हैं, यही एज था जिसमें Renaissance आया था। और Renaissance के आने के बाद से यह डार्क एज भी पूरी तरह से ख़त्म हो गया था।
इसके बाद से कई बड़े सारे नाम आए, John Lyly, Robert Greene, Thomas Lodge, जिन्होंने ड्रामा लिखने का काम किया, कॉमेडी लिखने का काम किया, ट्रेजेडी लिखने का काम किया और लिटरेरी सेक्शन को, लिटरे, लिटरेचर को और लिटरेचर को आगे बढ़ाते गए। तो दोस्तों, यही थी Renaissance की स्टोरी। Renaissance की कहानी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं इसी तरह के नॉलेजेबल वीडियो के साथ अगले वीडियो में। धन्यवाद।